गेहूं की कटाई, भंडारण और देखभाल। फसल की समय पर कटाई और संभाल उतनी ही महत्वपूर्ण होती है जिनकी उतनी समय पर की गई बिजाई और सिंचाई। यदि कटाई के बाद गेहूं की सही तरीके से देखभाल न हो तो प्रति एकड़ डेढ़ क्विंटल तक नुकसान हो सकता है। समय पर कटाई। गेहूं की कटाई पत्तों के पीला पड़ने व सूखने पर अथवा दानों के सख्त होने के बाद ही करें। फसल की कटाई बिना उपज के नुकसान के या बीज की उत्पादन शक्ति कम किए बिना पूरी तरह से पकने से पाँच दिन पहले भी की जा सकती है। बचाव में ही है बचाव। ढीली लटकती बिजली की तारें व ट्रांसफार्मर से निकलती हुई चिंगारियों से पकी गेहूं जल्दी आग पकड़ती है। नमी की सही मात्रा। गेहूं की कटाई तब करें जब दानों में नमी की मात्रा 12 प्रतिशत से कम हो। यदि दानों में नमी 20 प्रतिशत तक है तो उसे सिंडिकेट थ्रेशर के साथ निकालें। दानों में नमी 10 प्रतिशत से अधिक न हो। शुद्धता का रखे ख्याल। कटाई से 10 से 20 दिन पहले खरपतवार नष्ट कर दे, ताकि इनके बीज अथवा दाने फसल के साथ न मिल सके। अगले साल के बीज को कांगियारी से बचाने हेतु बीज को चार घंटे पानी में भिगोए। ऊपर तैरते बीज को निकालकर बाकी दानों को सुखाकर भंडारण करें। कंबाइन से कटाई हेतु आवश्यक बातें। कंबाइन की योग्य एडजस्टमेंट व रफ्तार फसल के घनत्व, मोड़ व फसल के गिरे होने के मुताबिक ही करें। गिरी फसल को उठाने हेतु फसल गिरने की उल्टी दिशा में कंबाइन चलाएं। भंडारण। भंडारण के लिए जस्ती लोहे या एल्यूमिनियम से बने भंडार बर्तनों का प्रयोग करें। बोरियां जिनके अंदर प्लास्टिक लगा हो वो भी प्रयोग की जा सकती है। दानों का भंडारण। पहले इन्हें 6 मिलीलीटर सुमिसिडिन बीसीसी फेनवेल रेट को 10 लीटर पानी के घोल में डुबोने के बाद अच्छी तरह छांव में सुखाकर प्रयोग करें। गोदामों में भंडारण हेतु 25 गोलियां एल्यूमिनियम पुरानी बोरियों को पुनः इस्तेमाल करने से फॉस्फोइड प्रति 100 घन मीटर के हिसाब से रखकर सात दिन तक कमरा हवा बंद रखें।